आप देख रहे हैं 2023 की newly updated Honda CB Shine 125 CC का डिस्क ब्रेक E20 OBD2 नया मॉडल का एक नया कलर। इस बाइक में क्या क्या बदलाव हुए हैं, Mileage, top Speed और डिटेल में ऑन रोड कीमत क्या है ड्रम और डिस्क की। साइड अपडेट की बात करें तो इसमें बॉडी स्ट्रक्चर में कोई भी अपडेट नहीं हुआ है, लेकिन जो ग्राफिक्स हैं अब यहाँ पर आपको न्यू डिजाइन के साथ देखने को मिल जाते हैं। जैसा कि टंकी के ऊपर में देखेंगे तो जो होंडा का थ्री में लोगो है वो क्रोम के साथ दिया गया है। यहाँ पर थोड़ा सा आपको मिलता है डार्क ब्लू कलर, यहाँ पर सिल्वर कलर का इस्तेमाल किया गया है, ऊपर में ब्लैक कलर है, डार्क ब्लू कलर है, ग्रे कलर है, ब्लू कलर है। कुछ इस तरह के ग्राफिक्स की पट्टियां आपको मिल जाती है। नीचे में थोड़ा सा क्रोम का ट्रीटमेंट है, 125 ब्लू कलर से लिखा हुआ है। बाकी ये जो कलर है वो पूरा का पूरा ब्लू है, जिसमें ग्लॉसी फिनिश आपको दिखाई देगी। नीचे वाला जो पार्ट है वो अलग है, ESP की ब्रांडिंग मिल जाती है। बाकी काउल के ऊपर में साइन का स्टिकर दिया गया, इसमें भी आपको थ्री टोन कलर मिल जाते हैं। यहाँ भी आपको ग्राफिक्स की पट्टियाँ मिल जाती हैं। बाकी अगला अपडेट ये है कि यहाँ पर E20 का स्टिकर लगा हुआ है, जैसा कि ये E20 OBD2 वाला नया मॉडल है। बाइक का जो टैंक है वो मेटल बॉडी का, जिसमें साढ़े दस litre ten point five litre petrol आता है। अभी मैं आपको इसके पेट्रोल टंकी के ढक्कन को भी खोल के दिखा देता हूँ। तो चाबी यहाँ पर आपको नॉर्मली मिलती है, बेसिक सी। अब एक चीज़ आपको दिखा देता हूँ, होता क्या है ना कि कभी कभी बारिश के मौसम में यहाँ पर साइड में पानी बढ़ जाता है, तो कंपनी ने ऊपर में यहाँ पर एक होल दिया है, तो होल के थ्रू जो पानी है वो सीधा का सीधा नीचे की साइड में निकल जाएगा। तो इसकी वजह से जो पानी है वो टंकी में बिल्कुल भी नहीं जाएगा और ना ही कोई मिसिंग जैसी यहाँ पर आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो अभी मैं चाबी को लगा देता हूँ इसके मेन की पॉइंट में। और इस बाइक की जो हैंडल बार है वो थोड़ी सी आपको ऊंची मिल जाती है, जो कि पूरी की पूरी काफ़ी लंबी है, चौड़ी है, ऊंची भी है। इसमें फुल एनालॉग कंसोल मिलता है। यहाँ पर side stand, gear neutral indicator, check engine, analogue fuel gauge मिलता है। यहाँ पर हेडलाइट, ऊपर में टर्न इंडिकेटर और यहाँ पर स्पीडोमीटर मिल जाता है। यहाँ पर 107 के आसपास top Speed चली जाती है। और यहाँ पर आपको मिलता है इकोनॉमी जोन, मतलब कि 60 से पैंसठ का ये बाइक आपको Mileage देती है। मिरर आपको वही एक्टिवा वाले ही मिलते हैं। यहाँ पर आपको पासिंग और अपर डिपर एक ही बटन में सेट किया गया। यहाँ पर इंडिकेटर और हॉर्न, हॉर्न यहाँ पर काफ़ी लाइट आपको मिलता है, काफ़ी हल्का सा ही हॉर्न है। बाकी यहाँ पर मैं आपको सुना देता हूँ इसके इंजन और एग्जॉस्ट के साउंड को। अभी आप थोड़ी सी रेस दे के दिखाता हूँ। तो आपको इसका साउंड कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। तो इसकी सीट कंफर्ट की अगर मैं बात करूं तो सीट काफ़ी लंबी चौड़ी आपको मिल जाती है। सीट के अंदर की जो फॉर्म है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है। सात सौ इक्यानवे एम एम की सीट हाइट आपको मिलती है। किक और सेल्फ दोनों चीज़ें मिलती हैं। जो फुट पैक्स हैं वो एकदम आपको फिक्स मिलते हैं, जो कि थोड़े से सेंटर में है। ये है ब्रेक पैड और एक सौ mm की ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलती है। ये जो कैटालिटिक कन्वर्टर है वो पूरा का पूरा ओपन है, होंडा की बैजिंग है, यहाँ पर इंजन ऑयल फिल्टर दिया गया है, एयर कूल्ड वाला इंजन है, इसमें 124 सीसी का air cooled four stroke two valve B S six F I engine दिया है जो दस पॉइंट चौहत्तर पी एस की पावर देता है और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है 6000 आरपीएम पर। 5 स्पीड गियर बॉक्स को जोड़ा गया है इसके इंजन से। आगे में चलते हैं तो यहाँ पर 240 mm की डिस्क मिल जाती है, एबीएस वगैरह नहीं मिलेगा, निशन के कैलिपर हैं और यहाँ पर दोनों साइड में रिफ्लेक्टर, फ्रंट में टेलीस्कोपिक टाइप के सस्पेंशन दिए गए। अगला जो मडगार्ड है वो भी काफ़ी अच्छा है। आगे में एमआरएफ का टायर दिया गया है, साइज है अस्सी सौ अठारह का। सेम यही साइज का जो टायर है वो आपको पीछे भी देखने को मिल जाता है। अभी हम इसके फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो ऑल हेलोजन हेडलाइट का सेटअप मिलता है, जिसमें ऑलवेज हेडलाइट इसकी ऑन रहती है, हमेशा ऑन रहती है चाबी ऑन करने के बाद। ऊपर में थोड़ा सा क्रोम का ट्रीटमेंट है, होंडा की ब्रांडिंग दी गई है। ये जो वाइजर है ये अलग है और ये अलग है और ये अलग है, तीन पार्ट डिवाइड हैं। और यहाँ पर जो इंडिकेटर है वो आपको नॉर्मल मिलते हैं हेलोजन वाले। अब देखने में इसका जो फ्रंट एंड है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, फैमिली बाइक है। साइड में चलते हैं तो यहाँ पर आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है। बाइक में आपको टोटल पाँच गियर मिलते हैं और साथ में side stand engine cut off sensor का फीचर्स मिल जाता है। और दूसरा यहाँ पर मैन स्टैंड भी आपको मिलेगा। और ये जो फुटपैक्स हैं इसमें रबर का थोड़ा सा यूज किया गया है और यहाँ पर साड़ी गार्ड भी आपको काफ़ी सपोर्टिव मिलता है, जिसमें पैर वगैरह रखने के लिए भी जगह मिल जाएगी। ऊपर से आप इसकी सीट को ओपन कर सकते हैं। पीछे में चलते हैं तो यहाँ पर आपको ग्लॉसी ब्लू कलर का ग्रैब हैंडल मिलता है। जो टेल लाइट है वो आपको पूरी की पूरी हेलोजन में मिलती है, जिसमें कोई भी अभी तक बदलाव नहीं किया गया है। जो मडगार्ड है वो भी आपको वही बेसिक सा ही मिलता है। अभी हम चलते हैं बाइक के रियर में तो यहाँ पर आपको एडजस्टेबल हाइड्रोलिक टाइप का सस्पेंशन मिल जाता है ब्लैक कलर की स्प्रिंग के साथ। पीछे वाला जो टायर है वो मुझे थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट लगा, एमआरएफ का है, हालांकि इसका साइज भी अस्सी सौ अठारह का मिल जाता है। अब ये पुरानी वाली एस पी वन ट्वेंटी फाइव के जैसा ये पीछे में एक सौ तीस एम एम की ड्रम ब्रेक है। अगर इसका जो टायर है वो थोड़ा सा पतला दिख रहा है, अगर हंड्रेड एम एम का होता है जो एस पी वन ट्वेंटी फाइव में मिलता है तो काफ़ी अच्छा रहता। यहाँ पर जो एग्जॉस्ट है वो पूरा का पूरा क्रोम का मफलर गार्ड का यूज किया गया है। तो अब प्राइस की बात करें तो honda shine 125 ड्रम ब्रेक की ऑन रोड कीमत है छियानवे हज़ार पाँच रुपये और इसके डिस्क ब्रेक की ऑन रोड कीमत है एक लाख चार सौ ग्यारह रुपये। और ये है होंडा की C D एक सौ दस ड्रीम डीलक्स O V D to नया मॉडल, ऑन रोड कीमत है अट्ठासी हज़ार छः सौ चौबीस रुपये। और इसके जस्ट बगल में खड़ी हुई है होंडा हॉर्नेट 2.0 का ओ वी डी टू नया मॉडल, इसकी ऑन रोड कीमत है एक लाख छियासठ हज़ार आठ सौ रुपये के आसपास। ये है S P one sixty, on road कीमत है एक लाख सैंतालीस हज़ार सात सौ बावन रुपये। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको बताई है cloud nine Honda two wheeler showroom Jessore road Madhyamgram Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और devmtr चैनल को सब्सक्राइब।